हमारा एक franchise शोरूम 50 लाख से 60-70 लाख रुपए तक की सेल पर मंथ करता है। कितने रुपए पर मंथ marketing पर खर्च करने हैं ताकि वो अपने business में, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपका proposal इंप्रेसिव होगा, सामने वाले व्यक्ति के मन पर business की गहरी छाप बना पाएगा, प्रोडक्ट रेगुलर सप्लाई होता रहेगा और पेमेंट शेड्यूल वाइज आती रहेगी। हाय फ्रेंड्स, आप लोग business ग्रोथ स्ट्रेटेजी की सीरीज को पसंद कर रहे हैं, ये इस बात का प्रूफ है कि आप अपने business को तेजी से डेवलप करना चाहते हैं। तो business ग्रोथ स्ट्रेटेजी की सीरीज में आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो है अपने business का proposal कैसे डेवलप करना है। और फ्रेंड्स, proposal डेवलप करने के लिए कुछ बेसिक स्टेप्स हैं जिन्हें आपको फॉलो करना है। जब भी हम किसी इन्वेस्टर को, किसी फ्रेंचाइजी को या किसी डीलर को या किसी ऐसे व्यक्ति को जो आपके business में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है, उसे सबसे पहले हमें business का proposal ऑफर करना होता है। अगर आपका proposal इंप्रेसिव होगा, सामने वाले व्यक्ति के मन पर business की गहरी छाप बना पाएगा, तभी वो व्यक्ति आपके साथ जुड़ने के लिए तैयार होगा। इसीलिए ज़रूरी है कि एक बेस्ट business proposal आप डिजाइन करें। और बेस्ट business proposal में किन किन चीज़ों को कैसे कैसे एक्सप्लेन करना है, इसके बारे में आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहली चीज़ है कंपनी की प्रोफाइल। आपकी कंपनी क्या है, वो कंपनी कब एस्टैब्लिश हुई है, कंपनी का विजन क्या है, कंपनी की टॉप अचीवमेंट्स क्या हैं और भविष्य में आप कौन कौन से प्रोजेक्ट्स करने वाले हैं और किस तरह के अवार्ड्स आपको मिले हुए हैं, कौन कौन से आपके बायर्स हैं, कौन कौन से आपके वेंडर्स हैं। मतलब एक कंपनी की पूरी की पूरी प्रोफाइल की डिटेल आपकी प्रेजेंटेशन के फर्स्ट पेज पर होनी चाहिए ताकि एक व्यक्ति आपकी कंपनी के प्रोफाइल के बारे में जान सके। जब आप अपनी कंपनी का प्रोफाइल डिजाइन कर लें तो उसके बाद जो सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कि आपकी कंपनी के क्या प्रोडक्ट या क्या सर्विसेज हैं। मतलब आपकी कंपनी किस तरह के प्रोडक्ट और सर्विसेज में डील करती है। जितने भी कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं उन प्रोडक्ट के बारे में सारी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन लिखें या सर्विसेज के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन लिखें। जब आप कंपनी के प्रोडक्ट को एक्सप्लेन कर देंगे तो इंपॉर्टेंट होगा कि व्यक्ति को आपकी कंपनी का प्रोफाइल पसंद आया है प्लस आपका प्रोडक्ट या आपकी सर्विस पसंद आई है। अब वो व्यक्ति आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट कितना आने वाला है, मतलब वन टाइम कितना पैसा उस व्यक्ति का लगेगा आपके business की franchise या डीलरशिप लेने के लिए, है ना, और कितना एरिया रिक्वायर्ड होगा। और ध्यान रखिए फ्रेंड्स, आपके business का ये जो पास्ट परफॉर्मेंस है ना, मतलब आपने जो अपना खुद का यूनिट तैयार किया है उसी के आधार पर आपको डिजाइन करना है कि आपके पास कितना एरिया है और कितनी इन्वेस्टमेंट आपने लगाई थी। उसी के हिसाब से आप एक रफ स्ट्रक्चर डिजाइन करें कि इंफ्रास्ट्रक्चर में कितना लगेगा, इंटीरियर में कितना लगेगा, प्रोडक्ट में कितना लगेगा, ब्रांडिंग में कितना लगेगा, कितना कितना पैसा कैसे कैसे खर्च किया जाएगा, उसकी टोटल डिटेल यहाँ पर होनी चाहिए। और कितना बड़ा एरिया आपको कारपेट एरिया या सुपर एरिया चाहिए उसकी डिटेल होनी चाहिए। उसके बाद आप अगर अपने व्यक्ति को franchise दे रहे हैं तो कितनी franchise फ़ी चार्ज करेंगे, या कोई सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट होगा। कई बार क्या होता है, कंपनी मटेरियल प्रोवाइड करती है तो उस मटेरियल के बिहाफ पर मटेरियल का जो ऑनरशिप है वो कंपनी की रहती है, पर कंपनी एक सिक्योरिटी डिपॉजिट ले लेती है ताकि जब वो व्यक्ति आपका मटेरियल रिफंड करे या एक्सचेंज करे तो वो आप सिक्योरिटी आप उसको वापस दें, मतलब सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। फाइन। इसके अलावा आप कितना डिपॉजिट उससे लेने के लिए तैयार हैं। कई बार क्या होता है कि आपका जो business है वो इस तरह का है, जहां पर प्रोडक्ट रेगुलर सप्लाई होता रहेगा और पेमेंट शेड्यूल वाइज आती रहेगी, तो आप कुछ अमाउंट उनसे डिपॉजिट लेने के लिए तैयार हैं। इसकी डिटेल यहाँ होनी चाहिए। अब थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल आपका एक शोरूम है, आप शोरूम की franchise देना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपने कंपनी का प्रोफाइल बनाया, प्रोफाइल के साथ में कंपनी के सारे प्रोडक्ट्स को एक्सप्लेन किया, फिर आपने बताया टोटल इन्वेस्टमेंट जो लगेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं अपना बता देता हूँ, हमारी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड। इस कंपनी की अगर franchise लेते हैं तो हमारे प्रोडक्ट्स हैं stainless steel modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes, है ना। टोटल इन्वेस्टमेंट अगर आप franchise लेना चाहते हैं तो एरिया जो हमें चाहिए वो चाहिए 1500 से 1800 स्क्वायर फीट मिनिमम, 1500 से 1800 स्क्वायर फीट की मिनिमम जगह की रिक्वायरमेंट। और इतनी जगह में इन्वेस्टमेंट जो आता है वो आता है 35 से 40 लाख रुपए। तो हमने क्या किया, हमने टोटल इन्वेस्टमेंट बता दिया और टोटल इन्वेस्टमेंट के बाद हमने बता दिया कितना एरिया रिक्वायर्ड है। हमारी कंपनी की जो franchise फ़ी है वो 2 लाख रुपए है और यहाँ पर हम सिक्योरिटी डिपॉजिट नहीं लेते और डिपॉजिट भी नहीं लेते। क्यों? क्योंकि हमारा सारा का सारा जो business मॉडल है वो प्रीपेड सिस्टम पर है। कंज्यूमर एडवांस पेमेंट देता है हमारे franchise या डीलर को और हमारा franchise डीलर हमें एडवांस देता है, तब हम मटेरियल प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन कई बिजनेसेस में आपको सिक्योरिटी अमाउंट रखना पड़ेगा, है ना, क्योंकि सप्लाई रेगुलर मटेरियल की जाती रहती है, या आपने कोई एक अमाउंट डिपॉजिट ले लिया कि जिस पर उसके ब्याह पर आप मटेरियल सप्लाई देते रहते हैं। तो business टू business वेरी करता है, ये डिटेल्ड होना बहुत ज़रूरी है। और एरिया में आप का क्या क्या बनाएंगे, जैसे ऑफिस कितने स्पेस में होगा, डिस्प्ले सेंटर कितने में होगा, एडमिन डिपार्टमेंट कितने स्पेस में बैठेगा, आपकी जो जनरल फैसिलिटीज़ होती हैं वो कैसी होंगी, सारी डिटेल एक्सप्लेन्ड होनी चाहिए। उसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन किसी व्यक्ति का रहता है वो ये रहता है कि ठीक है, मैंने business की प्रोफाइल समझ ली, business के प्रोडक्ट समझ लिए, कंपनी की इन्वेस्टमेंट समझ ली, franchise फ़ी समझ ली, अब मुझे बताओ कि उस business को रन करने पर ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या होगी। तो आपको बताना है कि पर मंथ ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या आने वाली है। और हर business की एक ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है। जैसे सबसे पहले मैं कुछ एग्जांपल आपको बता रहा हूँ। और ऑपरेटिंग कॉस्ट जो होती है वो दो तरह की होती है, होती है फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट और वेरिएबल। कौन कौन सी ऐसी ऑपरेटिंग कॉस्ट है जो फिक्स उसको हर महीने देनी देनी है, और कौन कौन सी ऐसी है जो वेरिएबल है। जैसे अगर हम मान लीजिए साइट की बात करते हैं, मैंने एरिया आपको बताया कि 1500 से 1800 स्क्वायर फीट का एरिया हम लेते हैं और उसका रेंट है 1.5 लाख से लेकर 2.5 लाख रुपए। तो ये क्या है, ये फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट है, ये हर महीने फिक्स आपके जाते रहेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपको स्टाफ चाहिए, स्टाफ में मान लीजिए आपको 10 लोगों का स्टाफ चाहिए और एवरेज सैलरी 25,000 है, तो 2.5 लाख रुपए आपको पर मंथ स्टाफ सैलरी पे करनी है। तो ये क्या है, ये भी एक तरह का फिक्स है, पर 100% फिक्स नहीं कहते, आप स्टाफ को प्लस माइनस कर सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी है, ब्रांडिंग है, जनरल ऑपरेटिंग कॉस्ट है, उसकी सारी डिटेल होनी चाहिए यहाँ पर। उसके बाद में कितना स्टाफ रिक्वायर्ड होगा उस business के लिए, ये आपको कैसे पता लगेगा, आपकी पास्ट परफॉर्मेंस बताएगी कि आपके अपने खुद के यूनिट पर कितना स्टाफ लगा हुआ है। तो वहाँ पर जैसे आप स्टाफ में बोलूँ, sales staff, Marketing staff, management staff, floor cleaning staff, peon वगैरह सारे हो गए, मैनेजमेंट स्टाफ हो गया, ये सारा स्टाफ जो रिक्वायर्ड है उस स्टाफ की कितनी आपकी वेरिएबल कॉस्ट आने वाली है ये भी आप बताएंगे। साथ में आप एक्सप्लेन करेंगे कि आपके business की marketing कॉस्ट कितनी होने वाली है, मतलब एक शोरूम को या एक franchise या डीलर को कितने रुपए पर मंथ marketing पर खर्च करने हैं ताकि वो अपने business में ज़्यादा से ज़्यादा लीड्स लेकर आ सके और लीड्स के आधार पर sales का कन्वर्जन कर सके। ठीक है, तो आपने फाइनेंशियल वायबिलिटी सारी बता दी। उसके बाद जब आपने फाइनेंशियल सारे बता दिए तो इंपॉर्टेंट बात है, अब वो जो इन्वेस्टर है वो पूछेगा कि एक्सपेक्टेड सेल प्रोडक्ट या सर्विस की कितनी आने वाली है। तो आपको पता होता है कि भाई आपकी कंपनी में कितनी एवरेज सेल आती है, तो आप बताएंगे जैसे हमारी कंपनी में हमारा प्रोडक्ट ढाई तीन लाख रुपए से शुरू होता है और चालीस पचास लाख तक का हम लोग प्रोडक्ट बनाते हैं। ऑन ऑन एवरेज हमारा एक franchise शोरूम पचास लाख से साठ सत्तर लाख रुपए तक की सेल पर मंथ करता है। तो हमने क्या बताया एक्सपेक्टेड सेल क्या होगी। अब यह मैंने एक्सपेक्टेड क्यों लिखा है, क्योंकि आप अपनी एग्जिस्टिंग यूनिट पर जितनी सेल कर रहे हैं ज़रूरी नहीं कि नए franchise या नए डीलर के पास भी उतनी सेल आएगी, ये सेल ज़्यादा भी हो सकती है कम भी हो सकती है, इसलिए हम यहाँ पर एक्सपेक्टेड sales लिखते हैं। फाइन। प्रॉफिट शेयरिंग रेशो आपका क्या होगा? कई बार क्या होता है आप सर्विसेज दे रहे हैं तो आपका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो होता है जिसको हम बोलते हैं रॉयल्टी चार्ज कर लेना एक तरह से। ये कैसे होता है, मान लीजिए आपको किसी काम के सौ रुपये मिलते हैं तो आपने काम सेवेंटी थर्टी का रेशो रखेंगे, मतलब सेवेंटी परसेंट जो रहेगा वो franchise या आपके डीलर के पास रहेगा, थर्टी परसेंट आप लेंगे। या वो रेशो हो सकता है eighty five is to fifteen, पंद्रह परसेंट आपकी रॉयल्टी, या नाइन्टी इज़ टू टेन, आप टेन परसेंट रॉयल्टी लेते हैं। तो ये आपका पर्सनल रेशो है कि आप कैसे सारे खर्चे को भी मीटअप कर पाएँ और वो अच्छे से प्रॉफिट भी कमा पाए। उसके बाद सप्लाई कॉस्ट या सेलिंग कॉस्ट क्या होगी, जहां पर सर्विसेज हैं वहां तो आपने रेशो में बांट लिया, लेकिन कई जगह क्या होगा कि आपके यहाँ पर सर्विसेज नहीं है, प्रोडक्ट है। अब एज ए कंपनी आप प्रोडक्ट की सप्लाई देते हैं, है ना। जैसे हमारे केस में हम मॉड्यूलर किचन बनाते हैं तो मॉड्यूलर किचन हम सप्लाई देते हैं किसको, हमारे franchise को या डीलर को जो सेल करता है आगे। तो उस केस में हम कहते हैं फॉर एग्जांपल किसी कंपनी का सेलिंग कॉस्ट है, सेलिंग प्राइस है हंड्रेड रुपी और उसका supply price forty percent discount काट के आता है सिक्सटी रुपी, है ना। ये समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हर जगह पर जब जहां आपकी सर्विसेज होंगी वहां प्रॉफिट शेयरिंग रेशो होगा और जहां पर प्रोडक्ट होगा वहां सप्लाई कॉस्ट और सेलिंग कॉस्ट होगी। जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी कंपनी में मान लीजिए एक पाँच लाख रुपए का किचन है और हमारा franchise इस किचन को पाँच लाख रुपए के सेलिंग प्राइस पर सेल करता है और उसका प्रॉफिट मार्जिन जो है वो फोर्टी परसेंट है। तो इसका मतलब उसको जो सप्लाई आने वाली है पाँच चौक बीस, दो लाख रुपए उसका प्रॉफिट हुआ, तीन लाख रुपए उसकी कॉस्ट हुई और पाँच लाख रुपए उसका सेलिंग प्राइस हुआ। मतलब वो कंपनी को पे करेगा तीन लाख, दो लाख प्रॉफिट रखेगा अपने पास और पाँच लाख रुपए का सेलिंग प्राइस कंज्यूमर को पड़ने वाला है। तो हमने बताया supply cost and selling cost. उसके अलावा ब्रेक इवन पॉइंट क्या होगा। फ्रेंड्स, ये ब्रेक इवन पॉइंट समझना इसलिए भी जरूरी है, जब भी आप काम करेंगे ना, business करेंगे, तो आप सेल इतनी कर लें कि सेल में से जो आपका प्रॉफिट है वो आपके खर्चे को मीटअप कर ले। मैंने आपको बताया, मान लीजिए एक शोरूम का रेंट है ढाई लाख रुपए, ढाई लाख रुपए स्टाफ है, कुल मिला के पाँच लाख रुपए का खर्चा है, और एक किचन बेचने पर उसको दो लाख का प्रॉफिट हुआ है, तो एक किचन बेचने के बाद भी उसको तीन लाख रुपए का लॉस हो गया। क्यों? क्योंकि खर्चा कितना है, पाँच लाख रुपए। तो उसको इतनी कितनी सेल करनी होगी कि वो अपने ऑपरेटिंग कॉस्ट को पूरा कर ले, मतलब ब्रेक इवन पॉइंट, मतलब नो प्रॉफिट और नो लॉस, ना तो उसको प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ, है ना। तो मैंने आपको बताया, मान लीजिए चालीस परसेंट है, पाँच लाख की सेल पर दो लाख बचते हैं, दस लाख की सेल पर चार लाख बचते हैं, और इसी हिसाब से आप कैलकुलेट कर लें, बारह से पंद्रह लाख रुपए की सेल पर वो अपनी ऑपरेटिंग कॉस्ट को पूरा कर लेगा। तो आपको ये बताना है आपकी कंपनी का ब्रेक इवन पॉइंट क्या है, कि कितनी सेल कर ले कि उसके खर्चे पूरे हो जाएं। फाइन। उसके बाद उससे ज़्यादा सेल होगी तभी वो प्रॉफिट कमा पाएगा। इसके अलावा आर ओ आई कितना होगा, आर ओ आई का मतलब क्या होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। उसने जितना पैसा लगाया, मैंने आपसे बोला चालीस से पचास लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट लगाया है, तो कितने समय में चालीस पचास लाख रुपए उसके रिकवर हो जाने वाले हैं, इतना प्रॉफिट वो कमा ले कि चालीस पचास लाख रुपए कितने समय में कवर हो जाएं, उसको हम बोलते हैं R O I, return on investment कितना आने वाला है। फाइन। ये सारी डिटेल हमें हमारे proposal में देना अनिवार्य है, तभी वो व्यक्ति आपके साथ जुड़ने के लिए तैयार होगा। उसके बाद कंपनी की तरफ से सपोर्ट क्या मिलने वाली है। एक व्यक्ति आपके ब्रांड के साथ जुड़कर, आपकी कंपनी के साथ जुड़कर आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज को सेल करे, तो आप वो पूछेगा कि आप मुझे क्या क्या सपोर्ट देने वाले हैं। और सपोर्ट में क्या होता है, sales सपोर्ट। सेल से रिलेटेड क्या सपोर्ट देंगे, मतलब अगर आपके पास लीड्स आती हैं तो बताएंगे हम लीड्स आपको देंगे, है ना। आपके पास उस एरिया से कॉल आती है तो एरिया की कॉल्स हम देंगे। फाइन। उस एरिया में हम एडवर्टीजमेंट करेंगे, उससे जो लीड्स आएंगी वो आपको प्रोवाइड करेंगे। और बहुत सारी sales क्लाइंट जो कंपनी से डील करना चाहते हैं वो sales भी हम आप ही के साथ काउंट करेंगे। इसके अलावा marketing सपोर्ट, एक franchise जो अपने एरिया में franchise शोरूम या डीलरशिप शोरूम रन कर रहा है, वो कहता है marketing में क्या सपोर्ट देंगे, तो हम बताते हैं कि उसके एरिया में जो लोकल marketing वो करेगा उस marketing में 50% शेयर कंपनी पे करेगी। हमारी कंपनी क्या कहती है, आप अगर कोई भी एडवर्टीजमेंट करेंगे अपने एरिया में, उसका 50% खर्चा कंपनी पे करेगी। मान लीजिए उसने दो लाख रुपए का एडवर्टीजमेंट किया तो एक लाख रुपए कंपनी उसको पे करेगी कि आप अपने एरिया में अपने business को बड़ा करने के लिए एडवर्टीजमेंट करें। इसको बोलते हैं marketing सपोर्ट। marketing सपोर्ट के अलावा क्या हम marketing एग्जीक्यूटिव भी प्रोवाइड करेंगे जो उनके एरिया में उनके लिए काम करेंगे। ट्रेनिंग सपोर्ट, अब सारे प्रोडक्ट से रिलेटेड ट्रेनिंग, marketing से रिलेटेड ट्रेनिंग, sales से रिलेटेड ट्रेनिंग, हर तरह की ट्रेनिंग देना कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि कंपनी का ही business है, कंपनी का ही काम करने का तरीका है। आफ्टर सेल सपोर्ट, जब एक कंज्यूमर कोई डील कर लेगा और उसके प्रोडक्ट में कोई कमी आएगी या कोई सपोर्ट चाहिए होगी तो क्या वो सपोर्ट आप प्रोवाइड करेंगे, वो सारी डिटेल भी आपके business proposal में होनी चाहिए। उसके अलावा आपकी कंपनी की टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं, कि किन कंडीशंस पर आप काम करते हैं, क्या क्या आपके प्रोडक्ट की वारंटी है, गारंटी है, या सर्विसेज की क्या क्या मनी बैक गारंटी है, हर सारी की सारी डिटेल टर्म्स एंड कंडीशन आपकी वहाँ पर होनी चाहिए। आपने business की प्रेजेंटेशन में अपने प्रोफाइल के बारे में बता दिया, प्रोडक्ट बता दिया, खर्चा बता दिया, इनकम बता दिया, प्रॉफिट होने वाला बता दिया, प्रॉफिट के बाद सपोर्ट एंड सर्विसेज बता दिया, कब तक आप प्रॉफिट रिकवर कर लेंगे, ब्रेक इवन रिकवर कर लेंगे, कब आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना कमा लेंगे, सब कुछ आपने बता दिया, टर्म्स एंड कंडीशन बता दिया, सपोर्ट क्या देने वाले वो बता दिया। अब बात आती है आपके कंपनी के साथ जुड़ने का रोड मैप क्या है, how to start, step by step उसकी पूरी डिटेल आप बताएंगे कि अगर आपको हमारा business मॉडल समझ में आया है तो आप हमारे साथ जुड़े और जुड़ने के ये ये स्टेप्स हैं। कहते हैं ना कि डील को क्लोज करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपने डील में सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया, अगर आपकी क्लोजिंग बेस्ट नहीं होगी तो आपकी डील क्लोज भी नहीं होगी। तो डील को क्लोज करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सारे स्टेप्स बताने हैं। और अगर आप उस franchise या डीलर को टर्मिनेट करते हैं तो टर्मिनेशन की क्या पॉलिसी होगी ये भी बताना बहुत ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए कोई इलीगल एक्टिविटी करता है तो आप टर्मिनेट कर सकते हैं, या आपके प्रोडक्ट से कुछ छेड़छाड़ करता है, प्रोडक्ट में कुछ कमी कर देता है, प्रोडक्ट की क्वालिटी को ख़राब कर देता है तो भी आप टर्मिनेट कर सकते हैं, या क्लाइंट के साथ प्रॉपरली डील नहीं कर रहा है तो भी आप टर्मिनेट कर सकते हैं, या आपके प्रोडक्ट जो आपकी कंपनी के बिहाफ पर किसी अदर वेंडर से लेकर आउटसोर्सिंग करके बना के आपके नाम से बेच रहा है तो भी आप टर्मिनेट कर सकते हैं। तो आपको वो सारी डिटेल भी देनी होगी कि कब कब किस किस अवस्था में आपकी कंपनी उसकी franchise या डीलरशिप टर्मिनेट कर सकती है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने बताया कि अपने business में अगर आप franchise मॉडल करना चाहते हैं तो आपको अपने business का proposal कैसे डिज़ाइन करना है। फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जब आप अपना proposal डिज़ाइन कर लें तो इसको एडवर्टाइज करें कि now we are looking for franchise और डीलरशिप, हमारी कंपनी franchise और डीलरशिप देती है, इसके लिए हमें कॉन्टैक्ट करें। जिस तरह का विज्ञापन आप करते हैं ना, उस तरह के ग्राहक आपके पास आते हैं। जैसे एंड यूजर के लिए एडवर्टीजमेंट करते हैं तो एंड यूजर आते हैं, बी टू बी के लिए एडवर्टीजमेंट करते हैं तो बी टू बी के लोग आते हैं। जब आप franchise और डीलरशिप के एडवर्टीजमेंट करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके पास वो लोग आएंगे जो franchise लेना चाहते हैं, डीलरशिप लेना चाहते हैं। और जब आपके पास इस तरह की लीड्स होंगी तो आपके पास होना चाहिए एक बेस्ट business proposal. आप अपना एक business proposal डिज़ाइन करें और ये सारी की सारी बातें स्टेप बाय स्टेप उसमें नोट करें और ये proposal लोगों को सर्व करना शुरू करें। जब आप पहली बार proposal बनाएंगे ना तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी। कोई भी प्रॉब्लम आपके मन में अगर आपको लगता है आने वाली है तो वो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, क्योंकि यहाँ पर business ग्रोथ स्ट्रेटेजी का एक एक पार्ट मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि हमारी कंपनी छोटी सी फर्म से मेटास ओवरसीज लिमिटेड कैसे बनी और कैसे हमने एक यूनिट से पूरे हिंदुस्तान में इतने सारे franchise, इतने सारे डीलर, इतने सारे एसोसिएट पार्टनर डेवलप कर दिए। और नेक्स्ट वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा मेटास लाइफस्टाइल का franchise proposal, जो एक तरह का सीक्रेट है जिससे हम अपने business को आगे बढ़ाते हैं। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो मिस ना हो। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।